हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है। IIT JAM 2023 में जो एग्जाम हुआ है उसके अंदर group theory में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनका सॉल्यूशन मैं आज आपके सामने बताने वाला हूं। इससे पहले मैंने लीनियर अलजेब्रा है, डिफरेंशियल इक्वेशन है, उसके बाद सीक्वेंस एंड सीरीज है, जो भी टॉपिक्स मैंने पढ़ाए हैं वो सब आप यहाँ पे आई पे जाके देख सकते हैं। 2023 में आए हुए क्वेश्चंस बता चुका हूं, वो आप देख सकते हैं। तो सुन देखिए, सो बात करेंगे सबसे पहला क्वेश्चन ये IIT JAM 2023 mathematics में पूछा गया कि sigma belongs to S eight where order of sigma denote the order of sigma, then maximum order of sigma where sigma belongs to S8 is equals to। तो आपसे पूछा जा रहा है कि वो सिग्मा जिसका ऑर्डर मैक्सिमम है S8 के अंदर वो क्या होगा। तो सुन यहाँ पे हम क्या करेंगे, S8 के पार्टीशंस करेंगे। तो 8 के पार्टीशन में हम जब उसका एलसीएम लें, जैसे मैं आपके सामने लूँ यहाँ पे 3 प्लस 5, तो इसका एलसीएम हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, 15 होगा, है ना, और इसको ऐड करने पर 8 आ रहा है। अब आपके मन में सवाल उठेगा सर 2 प्लस 6 भी तो कर सकते हैं, पर भैया इसका जो हमारे पास एलसीएम आएगा वो तो 6 ही आएगा, है ना। अगर आप बोलो कि 1 प्लस 7 तो कुछ मतलब नहीं है। अगर आपकी बात करी जाए यहाँ पे कि 4 प्लस 4 कर दो तो इसका एलसीएम हमारे पास 4 ही आ जाएगा, है ना। तो जितने भी और भी हम पार्टीशन करेंगे, मतलब जोड़ने पर तो 8 आए और एलसीएम मैक्सिमम आए, तो यार वो हमारे पास कॉम्बिनेशन सिर्फ ये वाला मिलेगा। तो यहाँ पे बी ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा भैया, करेक्ट आ जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपसे बोला जा रहा है कि G belongs to Z and G bar belongs to Z8, मतलब Z8 के वो सभी एलिमेंट है ना जिसका GCD 8 के साथ वहां पे क्या आ रहा है, सुन 1 आ रहा है, उसका एक कलेक्शन लिया, उसको उसने ग्रुप का नाम दिया Z8 multiplication या Z8 X नाम दिया है। सुन ये जो ग्रुप होता है ये हमारे पास U8 होता है, है ना, that is known as a group of units, clear है। तो ये जो ग्रुप ऑफ यूनिट्स है इसके बारे में बात कर रहा है। अब आपसे बोला जा रहा है कि with respect to the multiplication modulo 8 the number of group isomorphism Z X onto itself is, मतलब आपसे पूछा जा रहा है कि U8 से U8 में हमारे पास नंबर ऑफ आइसोमॉर्फिज्म, जब भी हमारे पास सेम टू सेम ग्रुप पूछा जाता है और उसका आइसोमॉर्फिज्म पूछा जाता है, इसका मतलब हमसे यहाँ पे ऑटोमॉर्फिज्म पूछा जा रहा है। मतलब आपको ये पता लगाना है कि ऑटोमॉर्फिज्म ऑफ U8 की वैल्यू हमारे पास क्या होगी, है ना, और फिर उसका हम यहाँ पे क्या कर देंगे भैया, ऑर्डर निकाल देंगे। पर मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि जो U8 होता है वो किसके आइसोमॉर्फिक होता है। तो U8 जो होता है वो हमारे पास Z2 cross Z2 के आइसोमॉर्फिक होता है, मतलब वो हमारे पास K4 के आइसोमॉर्फिक होता है। अगर आपको ये नहीं पता है कि ग्रुप ऑफ यूनिट्स क्या है और वो कौन किसके आइसोमॉर्फिक होता है, इसमें मैंने बहुत अच्छा वीडियो अपलोड कर रखा है, वो आप IT पे जाके देख सकते हैं। तो सुन ये हमारे पास क्या आ जाएगा, K4 आ जाएगा। तो ऑटोमॉर्फिज्म ऑफ K4 की बात करी जाए तो यार वो हमारे पास S3 आता है। और अब आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि नंबर ऑफ आइसोमॉर्फिज्म, मतलब आपको इसका ऑर्डर पूछा जा रहा है, तो यार ऑर्डर ऑफ जो एसेट होता है वो हमारे पास क्या होता है भैया, 6 होता है। तो यार सी ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, करेक्ट हो जाएगा।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करी जा रही, let G be the finite group then G is necessarily a cyclic if the order of G is. इस प्राइम ऑर्डर का हमेशा क्या होता है भैया, साइक्लिक होता है। तो यार ये हमारे पास क्या आ जाएगा, करेक्ट होगा। सुन फोर तो हो नहीं सकता क्योंकि जो हमारे पास के फोर होता है वो नॉन साइक्लिक होता है। अगर हम बात करें ऑर्डर टेन के बारे में तो डी फाइव मिल जाएगा आपको यहाँ पे, तो ये भी हमारे पास नॉन साइक्लिक होता है। सुन सिक्स की बात करी जाए तो यहाँ पे एस थ्री मिलेगा जो कि नॉन साइक्लिक होता है, तो यार ये तो पॉसिबल है नहीं। सो नेक्स्ट बात करेंगे अगला question, how many group homomorphism from Z two to S five. तो सुन Z two to S five की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे हमें ये देखना पड़ेगा कि जेड टू के हमारे पास कौन कौन से नॉर्मल सब ग्रुप होंगे। तो Z2 के नॉर्मल सब ग्रुप दो होते हैं, एक तो खुद Z1 होता है और एक हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, Z2 होता है। इसमें मैं बताना चाहूंगा यहाँ पे फंडामेंटल थ्योरम ऑफ होमोमॉर्फिज्म से। तो अगर Z2 अपॉन Z1 की बात करी जाए तो यार ये Z2 का आइसोमॉर्फिक होता है और ये हमारे पास S5 के अंदर क्या करता है, कंटेन करता है। अब कितने हमारे पास Z2 S5 के अंदर होंगे उतना यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, होमोमॉर्फिज्म मिलेगा, राइट। तो हम क्या करते हैं, सुन आपको ये देखना है कि S5 में कितने Z2 होंगे। तो हमारे पास फार्मूला क्या होता है, क्योंकि Z2 हमारे पास यहाँ पे साइक्लिक होता है तो number of sub group of order two कितने होते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास क्या फार्मूला होता है, number of element of order two divided by five two. सुनिए हमारे पास फार्मूला होता है टू ऑर्डर के साइक्लिक सब ग्रुप का, राइट। तो यार यहाँ पे टू ऑर्डर के एलिमेंट कितने होते हैं, तो यार आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। टू ऑर्डर के एलिमेंट कैसे निकालते हैं, तो हम पार्टीशन करेंगे इसका, तो एक आएगा two plus two plus one और एक आएगा हमारे पास two plus one plus one, right. तो यार इसका फार्मूला क्या होता है, यहाँ पर टू टू दो बार आ रहा है, तो ये आएगा हमारे पास five factorial, two power two into two factorial and one. तो सुनिए आएगा हमारे पास एक सौ बीस अपॉन नीचे आ जाएगा आठ, तो ये तो पंद्रह आ जाएगा। सुन कैसे यहाँ पर हम ये निकाल रहे हैं ऑर्डर ऑफ एलिमेंट और परमुटेशन ग्रुप के बारे में अगर आपको बिल्कुल आइडिया नहीं है तो आप आई पे जाके मेरा परमुटेशन ग्रुप का वीडियो देख सकते हैं, जहां पर मैंने बहुत अच्छा ज्ञान दे रखा है। सुन यहाँ से भी हमें टू ऑर्डर का एलिमेंट मिलेगा, तो ये आएगा फाइव फैक्टोरियल, वन वन तीन बार आ रहा तो वन की power three into three factorial and two power one into one factorial, तो यार ये आएगा एक सौ बीस और नीचे आ जाएगा थ्री फैक्टोरियल का मतलब होता है सिक्स और सिक्स और टू ट्वेल्व, तो यार भैया ये हमारे पास टेन आ जाएगा, तो दस और पंद्रह यहाँ पे कितने आ जाएंगे पच्चीस। तो सुन टोटल हमारे पास टू ऑर्डर के पच्चीस एलिमेंट होंगे, अगर फाइव टू की वैल्यू वन होती तो ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। अब इसमें बात करेंगे जेड टू का, हमारे पास जेड टू खुद नॉर्मल सब ग्रुप होता है, तो हम देखेंगे यहाँ से हमारे पास कितना मिल रहा है, तो सुनिए आएगा Z two upon Z two और ये आएगा जेड वन और ये हमारे पास एस फाइव में एक ही होता है और ये ट्रिवियल होमोमॉर्फिज्म होता है, तो यार यहाँ से हमारे पास एक ही मिलेगा, राइट। तो एक ही मिलेगा जेड वन, तो यार एक हमारे एक तो हमारे पास पच्चीस हो गया और एक हमारे पास ये हो गया, तो टोटल हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएंगे छब्बीस हो जाएंगे। तो यार सी ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा भैया, करेक्ट हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करी जाए कि consider the following statement, every infinite group has infinitely many sub group, yes it is correct. अगर कोई भी ग्रुप हमारे पास इनफाइनाइट ऑर्डर का है तो उसके हमारे पास इनफाइनाइटली मेनी सब ग्रुप्स होते हैं, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, ट्रू है ये।
बात करा जाए there are only finitely many non isomorphic group of a given finite order. अगर हमारे पास कोई भी ग्रुप फाइनाइट ऑर्डर का है तो उसके नॉन आइसोमॉर्फिक जो ग्रुप होते हैं वो भी हमारे पास क्या होते हैं, फाइनाइट ही होते हैं। अगर हम बात करें जाए एट ऑर्डर के, है ना, तो एट ऑर्डर के हमारे पास नॉन आइसोमॉर्फिक जो ग्रुप होंगे वो हमारे पास क्या होंगे, जैसे क्यू एट होता है एक हमारे पास, एक हमारे पास यहाँ पे डी फोर होता है, एक हमारे पास यहाँ पे क्या होता है जेड एट होता है, एक हमारे पास यहाँ होता है सुन Z two cross Z two cross Z two होता है, एक हमारे पास होता है Z four cross Z two. तो यार ये मतलब जो भी हमारे पास यहाँ पे आएंगे वो क्या आएंगे सुन यहाँ पे फाइनाइट आएंगे, राइट। तो यार इस तरह से हम यहाँ पे इसको समझ सकते हैं। तो यार ये भी हमारे पास क्या होता है, ट्रू स्टेटमेंट होता है। सुन यहाँ पे बोथ आर ट्रू. एंड अगर आपको ये पता लगाना है कि कौन सा ऑर्डर का ग्रुप कितना होता है, कौन किसका आइसोमॉर्फिक होता है, इसमें मैंने ग्रुप का ऑर्डर एनालिसिस के ऊपर बहुत अच्छा वीडियो बना रखा है जहां पर एक से लेकर पंद्रह ऑर्डर के ग्रुप को मैंने बहुत अच्छे तरीके से एनालिसिस कर रखा है, तो आप मेरी वीडियोस को यूट्यूब पे जाके देख सकते हैं। सो नेक्स्ट देखिए आप, the number of permutation in S four that have exactly two cycles in their cycle decomposition is equal to. तो हमारे पास ये बोला जा रहा है कि एस फोर में टू हमारे पास यहाँ पे क्या हो रहा है, सुन साइकिल डिकम्पोजिशन बन रहा है, राइट। तो सुन एक तो हमारे पास ये बनेगा A B and C D A two हमारे पास साइकिल्स बनेगा, और एक हमारे पास ये होगा A B C and D, है ना। तो आपसे पूछा रहा है कि इस टाइप के जो एलिमेंट है वो एस फोर में कितने होंगे। तो हम जानते हैं ये कैसा होगा, सुन ये टू प्लस टू टाइप का हो रहा है, और ये कैसा हो रहा है, सुन थ्री प्लस वन टाइप का हो रहा है। आपको ये पता लगाना है ये टाइप के एलिमेंट कितने होंगे, तो ये क्या होगा, सुन four factorial upon two power two into two factorial होगा, तो यार ये आएगा चौबीस बाय आठ, तो यार यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू थ्री आ जाएगी। अगर इसकी बात करी जाए तो यार ये कितना आएगा, सुन four factorial three power one into one factorial आ जाएगा, and one power one into one factorial आ जाएगा, तो यार ये आएगा चौबीस बाय तीन, तो यार ये आएगा आठ, और आठ और तीन हमारे पास क्या आ जाएगा भैया, टोटल ग्यारह आ जाएगा। तो यार हमारे पास ऐसे जो एलिमेंट है वो कितने होंगे, इलेवन हो जाएंगे। तो यार इस तरह से इस क्वेश्चन को हम कर सकते हैं। सुन दो क्वेश्चन है जिसके अंदर थोड़ा सा मुझे देखना पड़ रहा है, तो यार उनके जो आंसर्स है, उनका जो सॉल्यूशन है, मैं नेक्स्ट अपकमिंग जो वीडियोस हैं उसमें मैं अपलोड करने की कोशिश करूंगा, तो आप वहां से देख सकते हैं। सुन दो हज़ार तेईस के टॉपिक वाइज मैंने क्वेश्चंस को अपलोड कर रखा है, तो आप यार यहाँ जाके देख सकते हैं। अगर आप एमएसक्यू, एमसीक्यू और एनी टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं तो यार यहाँ जाके मेरी प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। अगर आप मेरी बुक बाय करना चाह रहे हैं अमेजन से तो ये IIT JAM वाले के लिए बहुत हेल्पफुल है। पर अगर आप C S I R NET GATE exam की तैयारी करें तो आपके फाउंडेशन के लिए भी बहुत अच्छी बुक है, इसको आप अमेजन से बाय कर सकते हैं। इसका बाय लिंक आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.